हेलो गाईस स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में गाईस इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर किसी को कब्ज हो जाती है मालीजे किसी को कॉंश्टीपेशन हो जाता है तो कॉंश्टीपेशन को कैसे ठीक करते हैं तो guys constipation को ठीक करने के लिए चरक कंपनी के बहुत अच्छे tablet आते हैं जो कि Regulex Ford के नाम से आती है medicine और इसमें छोट-छोटे tablet होते हैं जो tablet constipation यानि कब जो जैसी समस्या को ठीक करते हैं तो guys यह जो medicine है वो Regulex Ford के नाम से आप market में ले सकते हैं और यह एक ayurvedic और बहुत safe medicine है जिसके कोई side effect वगयरा नहीं होते हैं और अगर हम इसके use की बात कर लें इसके फाइदों की बात कर लें तो यह सबसे ज़्यादा जो इसका use है वो constipation को दूर करने के लिए किया जाता ह है कि जब भी किसी को constipation होता है constipation यानि आपको जो हाड श्टूल की समस्या हो जाएगी कब्ज लगी रहेगी खाना ठीक से digest नहीं होगा और खाने के लिए जो पेशेंट का मन नहीं होगा और जो लेटरीन है वो काफी हाड आएगी और लेटरीन करते समय पेशेंट को बहुत फोर्स लगाना पड़ेगा तो ये सारे जो हैं सिम्टम्स होते हैं constipation के और अगर ये आपको लगतार बनी रहती है constipation यानि कब्ज आपको लगतार रहेगी तो उस condition में आपको फिर और भी दिक्कत आ सकती है और भी problem create हो सकती है तो इसकी treatment के लिए Regulix for tablet बहुत अ और safe medicine होती है दोस्तों ये आपके stool को soft बनाती है मतलब stool को मुलाइम करती है जिससे stool आसानी से निकल जाता है आसानी से पास हो जाता है साथी gastric discomfort जैसी feeling होती है उसको खतम करती है गैस बनती है पेट के अंदर में abdomen में बहुत ज्यादा इस टमक के अंदर gas acid reflux होता है तो इ गैस रेगुलेक्स फोट एक ऐसी medicine है एक ऐसी remedy है जो आपके पेट के लिए बहुत सारी फाइदे करती है और इसके साथ ही आयूरवेदिक होती है तो कोई side effect इसके नहीं आती है डोस की अगर हम बात करें डोस को देखें तो इसका जो use है वो आपको एक से दो tablet bed time पर लेना ह होता है गैस यह जो पेट को ठीक करने वाली या साफ करने वाली जो medicine होती है वो maximum रात को सोते समय दी जाती है जैसे कि यहां regular export की हम बात कर रहे हैं या फिर डलकोflex tablet है या तिरफला चूरन है तो यह medicine रात को देने का reason यह होता है कि रात को bad time इनको लेने के बाद में जो patient ह है वो सो जाती है तो यह medicine 12 से 14 घंटे में अपना जो है बहुत अच्छा work करती है काफी अच्छा काम करती है patient के लिए और इसके जो result है वो patient को मिलते हैं तो सुभा तक यह आपके पेट को साफ कर देती है आपके पेट में जो भी constipation है gas बन रही है hard stool की problem है उसको सब को ठीक कर देती है तो यह in medicine को रात को लेने का reason रहता है तो guys यह आपको जो Regulix for tablet है यह भी bad time पर लेनी है और एक से दो tablet लेनी है और इस 6 से 12 साल तक का अगर कोई बच्चा है उसको एक tablet रात को सोते समय दे सकते हैं और इसके अलाब अगर हम adult की बात करें तो एक से दो tablet adult को जरु के हिसाब से उनको दे सकते हैं और इसका जो treatment है आप 7 दिन से लेकर 15 दिन 20 तक कर सकते हैं तो यह normal condition में इसका treatment रहता है और आप जब इसका सही से use करते हैं तो आपकी जो समस्या है वो जल्दी जल्दी ठीक हो जाती है और आप पूरी तरह से स्वस्थ हो जाते हैं तो दोस् सब्सक्राइब करेंगे तो गाईज इन ही दुआओं के साथ कि आप से फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में जै हिंद बंदे मात्र